Hello दोस्तों, trivenis paakshala में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। अगर आपको भी माइक्रोवेव में चॉकलेट मेल्ट करने के टाइम ढेर सारे डाउट्स रहते हैं, कौन से बर्तन इस्तेमाल करने हैं, कितनी टाइम के लिए मेल्ट करना है, तो ये वीडियो आपके बहुत ही काम का है। सभी डाउट क्लियर हो जाएंगे। अगर मेरी बात पे यकीन ना हो, पूरा वीडियो देखिए। तो यहाँ पर सबसे पहले जो बात आती है कि हमें कौन से बर्तन का सिलेक्शन करना है चॉकलेट को मेल्ट करने के लिए। तो यहाँ पर मैंने ये कांच का बोरोसिल बोल लिया है। दोस्तों बहुत ही आसानी से मिल जाता है मार्केट में और ऑनलाइन भी मिलते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि आप कोई भी कांच का बर्तन उठा लें और उसमें चॉकलेट डालकर मेल्ट करने लगें, क्योंकि ये ग्लास के जो भी बर्तन आते हैं माइक्रोवेव सेफ होते हैं, आपको अलग-अलग ब्रांड्स के मार्केट में इजीली मिल जाते हैं। अगर आपको कांच के बर्तनों से डर लगता है, टूटने फूटने की प्रॉब्लम्स रहती है, तो उसकी बजाय आप इस तरीके के फूड ग्रेड प्लास्टिक के बर्तनों का भी यूज़ कर सकते हैं। ये भी चॉकलेट मेल्ट करने में बहुत ही ईजी होते हैं, आपको मार्केट में मिलेंगे, ऑनलाइन भी मिल जाएंगे। और दोस्तों अगर आप बच्चों के साथ काम कर रहे हैं, बच्चे भी आपके साथ साथ चॉकलेट मेल्ट करने में हेल्प कर रहे हैं, तब मेरी सलाह आपको ये रहेगी कि आप प्लास्टिक के बर्तनों का यूज़ कर लें, क्योंकि ये ज़्यादा गर्म नहीं होते और फूटते टूटते बिल्कुल नहीं है। तो आप अपने कंफर्ट के हिसाब से इनकी परचेजिंग कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर दोनों ही बर्तन ले लिए हैं, ग्लास का भी और प्लास्टिक वाला का भी। और दोस्तों दोनों ही अच्छे वाले लें, क्योंकि कई बार क्या होता है ना, सस्ते बर्तन लेने से फूड ग्रेड प्लास्टिक नहीं होता है तो हेल्थ को नुकसान है, और कांच अच्छा नहीं है तो क्रैक होने का डर रहता है अवन में। तो दोनों में ही मैंने 100-100 ग्राम डार्क चॉकलेट डाल दी है। एक साथ में ही इसे हम मेल्ट करेंगे और इन दोनों में क्या फ़र्क है मेल्ट करने में वो भी आपको आगे मैं क्लियर कर दूंगी। तो पहले हम माइक्रोवेव को ऑन कर लेंगे और माइक्रोवेव में जब भी चॉकलेट को गर्म करें, माइक्रोवेव बिल्कुल साफ़ होना चाहिए, क्योंकि माइक्रोवेव में हम खाना गर्म करते हैं, प्याज लहसुन की स्मेल भी रहती है कई बार, तो ये सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। अगर माइक्रोवेव में किसी भी तरीके की स्मेल होगी तो चॉकलेट में भी वो स्मेल आने का डर रहता है। तो साफ़ सुथरा माइक्रोवेव हो, उसके बाद ही आप इसमें चॉकलेट मेल्ट करें। अब हम 30 सेकंड के लिए इसे स्टार्ट कर देंगे। कभी भी जब आपको चॉकलेट मेल्ट करनी हो, अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में भी कर रहे हैं, मान लीजिए जैसे ज़्यादा क्वांटिटी में कर रहे हैं और 5 मिनट का समय अप्रॉक्स लगेगा, तो ऐसा नहीं कि आपने सीधा 5 मिनट सेट कर दिया और गर्म कर लिया। कभी भी ऐसा मत कीजिए। 1 मिनट गर्म कीजिए, निकालिए, फिर फिर से उसे मिक्स कीजिए, फिर आप उसे वापस से हीट कीजिए। तो यहाँ पर अभी ये थोड़ी क्वांटिटी है तो 30 सेकंड काफ़ी रहेंगे। तो 30 सेकंड बाद दोनों ही बोल को निकाल लिया है। अब मैं आपको इनमें फ़र्क बताऊंगी कि क्या फ़र्क आता है ग्लास में और प्लास्टिक में। दोस्तों ग्लास के जो भी बर्तन होते हैं वो माइक्रोवेव में जाते ही खुद भी गर्म होना शुरू कर देते हैं और इस तरीके से चॉकलेट को ज़्यादा गर्मी मिलती है और चॉकलेट थोड़ा सा जल्दी मेल्ट होने लगती है। यही एक मेन कारण होता है, बाकी और कोई कारण नहीं है।
आप हाथ लगाकर भी देखेंगे तो बर्तन पूरी तरह से गर्म होने लग जाता है। और जो फूड ग्रेड प्लास्टिक वाले ये बर्तन हैं, ये बिल्कुल भी गर्म नहीं होते हैं। हाथ लगाएंगे तो बिल्कुल ठंडे रहेंगे, बस इनके अंदर जो भी आपने खाना रखा है वही गर्म होता है। तो आप इस तरीके से इनमें डिफरेंस देख सकते हैं। अब हम एक चम्मच की मदद से इन्हें मिक्स करेंगे। ध्यान रहे चम्मच बिल्कुल सूखा होना चाहिए और जो बोल आप इस्तेमाल कर रहे हो वो भी एकदम सूखे होने चाहिए। तो ये देखिए अभी तक ये chocolate मेल्ट होना स्टार्ट नहीं हुई है और जो कांच वाली chocolate है ये मेल्ट होना स्टार्ट हो गई है। थर्टी सेकेंड में ही ये आराम से गर्म होना शुरू कर देती है क्योंकि ये चम्मच के आसपास चिपक रही है। तो फिलहाल इसे तीस सेकेंड के लिए और हम गर्म कर लेंगे ताकि ये पूरी तरह से मेल्ट हो जाए। तो 30 सेकंड का इंतज़ार आपको यहाँ पर और करना है। दोस्तों कोई भी चीज़ डिटेल में देखेंगे तभी आप ठीक से समझ पाएंगे, क्योंकि कई लोग कमेंट्स में पूछते हैं कैसे क्या करना है, तो एक एक का रिप्लाई करना मुश्किल होता है। इसीलिए मैंने आज microwave के ऊपर ये वीडियो आपके लिए बनाया है ताकि आपको कोई भी डाउट हो तो लाइव देखने से क्लियर हो जाए और समझ में आ जाए। मैं यहाँ पर थोड़ी क्वान्टिटी में chocolate मेल्ट कर रही हूँ, लेकिन आप बहुत सारी क्वान्टिटी में भी chocolate मेल्ट कर सकते हैं। अगर आप कोई घर में बिजनेस कर रहे हैं और सात आठ किलो पर डे की chocolate भी आपको गर्म करनी है तो आप आराम से इसी में कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं आती है। और अगर आपके पास microwave है तो आप microwave में ही chocolate को मेल्ट करने की आदत डालिए, क्योंकि इससे थोड़ा काम आसान हो जाता है कंपेयर टू double boiler. वो भी मेथड मैं आपको किसी दूसरे वीडियो में डिटेल में बताऊंगी। तो ये देखिए 30 सेकंड के बाद जो प्लास्टिक वाली chocolate है थोड़ा-थोड़ा मेल्ट होना शुरू हुई है। अभी अभी इसमें काफ़ी कसर बाकी है, क्योंकि इतनी जो chocolate की मात्रा है उस हिसाब से इसे थोड़ा समय और लगेगा। तो इसे हम फ़िलहाल के लिए साइड में रखेंगे और जो ग्लास वाला बोल है उसे हाथ में लेकर देखेंगे तो आप महसूस करेंगे कि ये नीचे से भी गर्म है, खुद बर्तन गर्म है, इस वजह से chocolate को एक्स्ट्रा हीट मिल रही है। तो बस इस तरीके से आपको इसे मिक्स करना है। अब यहाँ पर एक और बात, जैसे आप मिक्स कर रहे हैं और आप देखेंगे इसमें कुछ कुछ टुकड़े chocolates के हैं, यहाँ पर ही मेन गलती होती है कई लोगों से, फिर से इसे मेल्ट करने के लिए रख देते हैं और तीस सेकेंड और चला लेते हैं। इससे क्या होता है, chocolate को एक्स्ट्रा हीट मिलती है, वो ओवर कुक हो जाती है और उसमें क्रम्बल आना शुरू हो जाते हैं, टेक्सचर बिगड़ता है। तो इसे आप इस तरीके से मिक्स करते रहेंगे करते रहेंगे तो आप देखेंगे सारे ही टुकड़े गायब हो जाएंगे धीरे धीरे। तो टेक्सचर आपने देख लिया और अभी जो प्लास्टिक वाली है इसमें अभी कसर बाकी है, तो तो इसे हम 30 सेकेंड के लिए फिर से एक बार microwave कर लेंगे ताकि ये chocolate भी अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो बस यही फ़र्क आता है प्लास्टिक में और ग्लास के बोल्स में। chocolate को जब हम गर्म करते हैं तो टाइमिंग का थोड़ा फ़र्क रहता है। अब देखिए ये भी अच्छे से मेल्ट हो गई। इसे आप कुछ मिनट्स तक ऐसे ही चलाते रहें, मुश्किल से एक आध मिनट लगेगा और एक आध मिनट में ये जो भी छोटे बड़े टुकड़े हैं ना, ये भी अच्छे से मिक्स हो जाएंगे और टेक्सचर एकदम सिल्की और स्मूथ हो जाएगा। तो जो ग्लास वाला बर्तन है उसमें एक मिनट लगा और जो प्लास्टिक वाला बर्तन है इसमें डेढ़ मिनट लगा। सिर्फ थर्टी सेकेंड एक्स्ट्रा लगे, बाकी और कोई फ़र्क नहीं आता है, न टेक्सचर में, न टेस्ट में, न chocolate के लुक में, ना ही chocolate के शेल्फ लाइफ में। तो फ़र्क कहीं नहीं आएगा, सिर्फ मेल्टिंग का जो टाइम है ये थोड़ा आगे पीछे इसीलिए होता है क्योंकि बर्तनों पे ये सब डिपेंड रहता है। अब आप इसमें डाल दीजिए थोड़ा थोड़ा सा कोकोनट ऑयल, ये सर्दी की वजह से जम गया है तो आप कंफ्यूज ना हो। इसकी बजाय आप अनसॉल्टेड या सॉल्टेड बटर भी डाल सकते हैं सेम क्वांटिटी में वन फोर टी स्पून जितना। तो ये देखिए बढ़िया सा इसका टेक्सचर तैयार हो गया, एकदम परफेक्ट chocolate यहाँ पर मेल्ट होके तैयार है। एकदम सिल्की और स्मूथ टेक्सचर हमें चाहिए chocolate को बनाने के लिए, तो बिल्कुल सही टेक्सचर इसका है। तो इस वक्त आप इसे एक मिनट के लिए छोड़कर उसके बाद इसे मोल्ड में डालिए ताकि chocolate पर पानी आने की जो समस्या रहती है वो भी आपकी साथ ही साथ सॉल्व हो जाए। इस तरीके से परफेक्टली आप काम करेंगे तो अगर आप बिज़नेस कर रहे हैं तो chocolate ज़्यादा पसंद आएगी, लुक भी बहुत ही सिल्की और शाइनी रहेगा, टेस्ट भी एकदम स्मूथ रहेगा, तो दोस्तों आपकी सेलिंग ज़्यादा होगी, आप अच्छे से काम कर पाएंगे। तो इस तरीके से आप अपने chocolate बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं। परफेक्ट तरीके जानना ज़रूरी है, चाहे आप छोटे लेवल पर करें चाहे बड़े लेवल पर। तो ये देखिए अब हम इसे मोल्ड में डालकर जमा देंगे, जो भी शेप आपको चाहिए आप जमा दीजिएगा। तो दोस्तों मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर कोई पॉइंट मुझसे छूट गया है तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में बताएं ताकि मैं उसे क्लियर कर सकूं। और आपको chocolate से रिलेटेड और भी वीडियोस पसंद आते हैं तो वो भी मुझे ज़रूर बताइए ताकि मैं आपके डाउट्स क्लियर करूं। जितना मुझे पता है मैं कोशिश करूंगी कि आपके डाउट्स क्लियर हो। तो आप भी अपना बिजनेस स्टार्ट कीजिए या फिर घर के लिए बनाइए और अपने और अपने परिवार के साथ इन chocolates का आनंद लें।
दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन को दबा दें, साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें जिससे हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप सबसे पहले देख सकें। अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो ढेर सारा लाइक करें, अगर नहीं पसंद आई हो तो डिसलाइक करें। अपने एक्सपीरियंस हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो जल्दी ही मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए खाओ पियो और स्वस्थ रहो।